बहुत बहुत स्वागत करते हैं आपके अपने YouTube channel college update by Ajit Buxar के साथ। तो दोस्तों सबसे पहले बता दें कि आपको vksu का पल पल का खबर इस चैनल के माध्यम से दिया जाता है। तो सबसे पहले यहाँ थंबनेल पे देख रहे हैं कि वीर कुंवर सिंह विश्वविद्यालय जो पार्ट टू में बहुत से छात्र Promoted हैं, यहाँ पे देख रहे हैं कि मेल का जवाब भी नहीं आ रहा है बहुत से छात्रों के पास, और Promoted होने वाले जो भी हैं छात्र उनके बारे में इस वीडियो में पूरे डिटेल में बात किया जाएगा। तो चलिए सबसे पहले बहुत से छात्र जो भी इन साल फेल हुए हैं तो सबसे पहले लाइक कर दीजिए वीडियो को, लाइक करके दो तीन ग्रुप में शेयर कर दीजिए, जितना हमसे शेयर बनता है शेयर करते हैं, आपके पास वीडियो को पहुंचाते हैं। तो सबसे पहले आप वीडियो शेयर कीजिए, लाइक कर दीजिए, लाइक करने से आप पता चलता है कि आप लोग हमको कितना प्यार सपोर्ट दे रहे हैं। तो चलिए सबसे पहले बहुत से छात्र कमेंट कर रहे थे कि हम ए, क्या कहें कि मेल किए हैं जवाब नहीं आया है, क्या करें, अब पार्ट थ्री में एडमिशन होगा कि नहीं होगा। तो चलिए सबसे पहले जो डाउट क्लियर है यहाँ पे बता दें आपको कि देखिए बहुत से छात्र का पार्ट वन में, यहाँ पे पार्ट वन में रिजल्ट Promoted हो गए थे। तो यूनिवर्सिटी का कॉलेज का ये रूल है कि यदि आप पार्ट वन में हो गए तो पार्ट टू में एडमिशन नहीं ले सकते, पार्ट टू में हो गए तो पार्ट थ्री में नहीं ले सकते, यानी part one part two clear नहीं है तो थ्री में नहीं ले सकते। बहुत से ये डाउट है। सबसे पहले और डाउट आपको बता दें, यहाँ पे देख रहे हैं सबसे पहले यहाँ पे डाउट कि जब पार्ट वन का रिजल्ट बहुत से छात्रों का Promoted हुआ था पार्ट वन में, तो ये क्या किए थे कि वीर कुंवर सिंह यूनिवर्सिटी आरा पे धब्बा बोले थे, यानी वहाँ पे हंगामा किए थे। तो वहाँ के वीसी सर ये जवाब में दिए थे कि आप पार्ट वन क्लियर पीछे से कीजिएगा तब तक आप पार्ट टू में एग्जाम दे सकते हैं। अब देखिए पार्ट थ्री में एडमिशन लेने के लिए जवाहरलाल नेहरू जो यूनिवर्सिटी में एडमिशन के लिए अपना नोटिस निकाल दिया है और उसमें एडमिशन हो रहा है, उसमें वह नोटिस निकाला है कि वन और टू क्लियर रहेगा तभी आप थ्री में एडमिशन ले सकते हैं, ये डाउट है। तो हर कॉलेज में ये नोटिस है अभी तक कि पार्ट थ्री में आपको एडमिशन लेना है तो वन और टू क्लियर होना चाहिए। अब देखिए लॉकडाउन के बाद ही ये हो सकता है पॉसिबल कि सर क्या बोलेंगे क्या नहीं बोलेंगे। यदि part one part two clear नहीं है तो पार्ट थ्री में वैसे भी एडमिशन नहीं ले सकते हैं। अब देखिए जब छात्र हंगामा बोलेंगे, वहाँ पे धरना देंगे तो पार्ट टू का क्लियर रिजल्ट जिसका नहीं है तब हो सके तो पार्ट थ्री में एडमिशन हो सकता है। यानी वहाँ से आरा से जब नोटिस आ जाएगा कि पार्ट टू में Promoted हैं और आप जाइए पार्ट थ्री में एडमिशन ले लीजिए और पीछे से अपना पार्ट टू क्लियर भी करते रहेगा। ये नोटिस आरा से आएगा तब बताया जाएगा। तो सबसे पहले देखिए जो नोटिस आया ये हमारे बहुत से छात्रों के पास कल हम कमेंट किए थे कि अपना जो भी मेल किए थे जवाब आया है नहीं आया है तो आप हमारे व्हाट्सएप पे मैसेज करके ज़रूर दीजिएगा। तो सबसे पहले आप मेल का जवाब नहीं दिए हैं तो इस पर मेल करके आप अपना जो भी डाउट है पूछ सकते हैं। और आपका रिजल्ट में त्रुटि है, सबसे पहले बहुत से छात्रों का बता दें कि यदि टीआर लिस्ट में नाम नहीं है, यदि आपका टीआर लिस्ट में नाम नहीं है तो सबसे पहले आप अपने कॉलेज से अटेंडेंस लिस्ट, जहाँ पे एग्जाम दिए थे या कॉलेज में जाकर अटेंडेंस लिस्ट, यानी जो भी एग्जाम दिए तो उसका अटेंडेंस लिस्ट जो एब्सेंट प्रेजेंट बनता है वो पहले निकलवाइए, उसका फ़ोटो खींचकर इसमें मेल में अटैच जरूर कीजिएगा कि हम देख लीजिए हमारा अटैच यहाँ पे प्रेजेंट है, एग्जाम दिए हैं तब पर भी लिस्ट में नाम नहीं है। तो चलिए कमेंट पे बात करते हैं। बहुत से छात्रों का कमेंट हमारे व्हाट्सएप पे आया था, तो यहाँ पे चलिए बात करते हैं। सबसे पहले तो आप यहाँ पे देख रहे हैं कि यहाँ पे सबसे मेल आया है, यहाँ पे देख रहे हैं कि ये VKC के द्वारा आया है कि आप Promoted हो गए हैं, यानी इनका अंक कम है तो ये Promoted होंगे। इनका जवाब अब लॉकडाउन के बाद या नेक्स्ट ईयर में इनका एग्जाम होगा सबसे पहले। अब चलिए दूसरे में चलते हैं। यहाँ पे अब इनका क्या है, यहाँ पे लिखा है लॉकडाउन के बाद, यानी इनका कुछ प्रॉब्लम होगा तो लॉकडाउन के बाद ही, यानी सबका जवाब आ रहा है धीरे धीरे। यहाँ पे देखिए ये ये लिखे हैं कि इन, इनका हिंदी कॉपी को फिर से जांच किया जाए, तो इनका जवाब अभी दूसरा स्क्रीनशॉट में यहाँ पे है। यहाँ पे देख रहे हैं कि नंबर बढ़ सक नहीं बढ़ सकता, यहाँ पे साफ तौर पे लिखा गया है कि नंबर बढ़ नहीं सकता, लॉकडाउन के बाद रीटोटलिंग करा सकते हैं। ये रीटोटलिंग मतलब ये होता है कि आप फिर से कॉपी जांच या भी कॉलेज में या आ रहा आपको जाना पड़ सकता है और आपका जो मार्क्स आया है वो फिर से जुड़वा सकते हैं, यानी हिस्ट्री का, ज्योग्राफी का जितना भी ऑनर्स होगा फिर से आप जुड़वा सकते हैं। रीटोटलिंग का मतलब ये होता है। चलिए फिर दूसरे कमेंट की तरफ चलते हैं। कल के बाद होगा, यानी इनका जो भी जवाब था इनका कल के बाद होगा। देखिए VKSU के तरफ से जवाब आ रहा है, देख रहे हैं यहाँ पे भी ऐसा ये डॉक्यूमेंट अटैच किए हैं और ये अपना जो भी डिटेल है लिखे हैं। फिर इसके बाद यहाँ पे देख रहे हैं कि लॉकडाउन के बाद यहाँ पे आया है जवाब। फिर चलिए यहाँ पे लिखा है कि आप लॉकडाउन के बाद कॉपी का रिटोटलिंग करा सकती हैं। यहाँ पे देखिए रिटोटलिंग, यानी जो भी छात्र का लॉकडाउन के बाद ही कुछ हो सकता है, लॉकडाउन के इधर नहीं हो सकता है, यदि इधर सुधर सकता है तो ये मेल पर जवाब दे देंगे आपको। अब बहुत से छात्र का यदि कमेंट मतलब आ रहा है हमको कि एक नंबर दो नंबर, तो देखिए अब उन पे डिपेंड करता है कि आपका नंबर बढ़ाएंगे या नहीं बढ़ाएंगे। यहाँ पे देख लीजिए इनका भी हम कमेंट पढ़ दे रहे हैं, उन्नीस से सोलह से उन्नीस वाले में थे जिनका इंग्लिश विषय में पिछली बार Promoted हो गए थे और अठारह में ये एग्जाम दिए हैं तब पर भी इनका अभी तक सुधार नहीं हुआ है। चलिए नेक्स्ट कमेंट पर चलते हैं। यहाँ पे देख रहे हैं कि सबका ये कमेंट है। यहाँ पे देखिए VKSU के द्वारा है कि आपके मैथ में नंबर कम है, नेक्स्ट टाइम लिखा गया है कि आप नेक्स्ट टाइम कोशिश कीजिएगा, अब नेक्स्ट टाइम आपको एग्जाम देना पड़ेगा। तो सबसे ज़रूरी बात है कि पार्ट थ्री में एडमिशन होगा कि नहीं, ये सबसे पहले बता दिए हैं। यहाँ पे देखें VKSU के द्वारा है कि आप ऑनर्स में Promoted हैं, कम नंबर है आपका इसलिए Promoted है। यहाँ पे देख रहे हैं कि VKSU के द्वारा यहाँ पे देखिए सबसे पहले VKSU के द्वारा ऐसा टिकट आता है, ऐसा टिकट आता है तो ये इससे घबराने वाली बात नहीं है, ये टिकट आ जाएगा तो समझिए कि आपका मेल उनके पास चला गया है, फिर आपके जवाब में एक दूसरा मेल आएगा। तो इतना था, लॉकडाउन के बाद ही कुछ हो सकता है। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो को लाइक करके चैनल पर नहीं तो सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा।